तो गेमिंग पीसी विडिट तो सभी लोग करते हैं और हम लोग भी इस विडियो में एक गेमिंग पीसी विडिक करेंगे कुछ मजा नहीं आ है राइट वह अब आएगा वाट्सपट गाइस कुछाल है और आज के इस यूडियो में हम लोग एक विडिक करेंगे और जितना सारा इक पीसी पार्ट मैंने इस वीडिया में यूज किया है वह सारा का सारा ओलेक सबाइख किया है एकसाप दा प्रोसेसर दो राइजन का मदव कहरैजिदा हुआ है तो पूरा है थासे वह सरक आंग पार्स का ओरजिनल प्राइस मतलब कि जो ना प्रैस हैं वो प्राइस है और मैं उपको यह भी बताओं गांगा कि वह मैंने कितना पुर्चेस कि आ है तो विडियो गॉल्या थेका देचने के लागता वह कि दिखाने वाला हम फुरा फोड़ा गे मैंने यूज किया है वो सारा कासर एक दिम गेमिंग है एक सब दा प्रोसेसर क्योंकि अगें मैं बता रहा हूं कि प्रोसेसर मुझे में नहीं मिला तो मुझे नया खरीबना पड़ा और मेरा बजट एक दम लो था तो मैंने यहां पे बताऊंगा यार सबसे पहले मदवोर्ट मैं आपको बहुत सारा चीज मिलता है जैसे कि M.2 लॉकिंग कर सकते हो तो इसलिए मैंने इसको पर्चेस किया है और यह मुझे पड़िया 6500 रूपीज का जबकि इसका नया प्राइस है 13,000 रूपीज यह एक काफी बैंक फदा बग गिल था तो मैंने पट्राक से पर्चेस वह सारा मुझे मिला और इसमें आपको सारा का सारा तो काफी बात है अब प्रोसेटर की बात करें तो प्रोसेटर में पर्चेस के राइजन 3 का 1200 जिया मैंने यह आपर यह यूज तो किया है बट मेरा यूज इसको पर्चेस करने का कोई इंटेंशन नहीं था मुझे जाना कि सारा का सारा मतलब अच्छा कॉंपोनेंस हो गया है सिर्फ प्रोसर जो है एकदम लोग हो गया है तो इसलिए मैंने राइजन 3 एकदम से पर्चेस कि लिया एकदम लोग वाला मॉडल क्यूंकि इसमें मुझे ज्यादा कुछ पैसे खर्च करना नहीं था बाद में प्रोसे करने का सोच रहा हूं यहां पर राइजन 5 1600 या फिर 2600 के सब जाना चाहता हूं तो फिलाल के लिए यहां पर मैंने राइजन 3 ले लिया है और इसको मैंने अमजन से पर्चेस किया है करीब 5400 रूपीज का एंडी अवे लवल था 5200 रूपीज का बरस में आपको डिलिवरी फैटरी मिलता है तो टोटल मिला के वहां पर 5500 हो रहा था तो मैंने अमजन में 5400 में परजैस कर लिए और यह वी काफी जी संसाप्रश पॉर को फोर थरेज में मतलब कि रिएल फोर कोर्श में यहां आपको आपको इक ही थेड मिलता है बट वह जो है एक दम पर को में मैं जो कि अच्छी बात है और मैंने इसमें बहुत सारा गेम भी ट्राइए काफी डीसन से मांट सा एक एक लगा तो मुझे लगता है कि इस प्राइस में आपको इससे बहतर कोई प्रसर मिलेगा तब मैंने फिलाल के इसको पर्चेस कर लिया अब रैम की बात करते हैं नॉर्मल से पर्चेस किया अजाटा का एकस्पीजी रैम जो कि काफी चीप में मिला था मेरे को फूरा का फूरा सिल पैक था और यह 2400 मेगास का रैम है और हीट सिंग के साथ है तो आप थोड़ा बहुत शायद सब्सक्राइब कर सकते हो और यह मुझे पढ़ गया 3000 रुपीज का तो लाव चीज आए बसानी है और दिखने में भी यह रैम काफी सही रिखता है एकडम ऐसे प्रिजम टैक का पनाया हुआ है जो कि मुझे बहुत ही बढ़िया ले रहा बढ़िया नहीं लेगा मतलब पोर से अरका जादा अच्छा था अच्छा था अब मेरे पास कोई आप्श है और बहुत सारे गेम्स करने बाद मैंने कुछ कुछ गेम्स में एक इशू देखा जो कि अगर आप एंटी लीजिंग या फिर MSA FXA कुछ भी 11 करे तो मतलब 8x6 में जाल लेते हो तो उसका FPS जो एकडम से घटाक से एकडम लोग हो या था मतलब कि 10-13 FPS दे रहा था मैंने VTA कि अल्टरा किया तो उसका FPS जो एकडम 10-13 में गिर रहा था तो मैंने सुझा कि RX 580 के साथ बिल्ड करना सही नहीं होगा और इसलिए मैं हमेशा NVIDIA प्रेफर करता हूं क्योंकि NVIDIA में क्या होता है सारा का सारा गेम्स जो है आपको स्मूर्ली चलता है को सकता है slightly FPS आपको कम म होता है अगर आप एकडम अल्टरा में खेलना चाहते हो तो इसलिए मैंने अगें से यहां पर यूसके GTX का 1060 और यह मुझे पढ़ गया 15,000 रुपीज का और यह मेरा खुद का है तो इसका नॉमल प्राइस है वह है 27,000 या 26,000 होता रहता है तो यहां में 15,000 का का अच्छा इसको पॉच्छेस कर लिए है और यह वालों जब ग्राफिकाड अभी तक का मार्केट में मतलब के काफी तहल का मचा रहा है आप इसके साथ अभी तक भी टेने की पी में से अटलिस्स 50 तो इसको यह जो ग्राफिकाड है अच्छा प्राइस है तो आप इसको अभी भी पॉ पावर सप्लाइ की बाद करते हैं अगर आप आप अनलिन मार्केस लोगे या फिर आफ्लान मार्केस लोगे तो आमजन में आपको यह पढ़ जाता है 44 से लेके 45 रूपीस का और अगर इसको आप इसको आफ्लान में लेने जाओं तो ऐसा ही कुछ प्राइस पढ़ेगा तो काफी अचाए डील था तो मैंने पर्टेस के लिया अब मुझे 6 750 वाट तो 25 रूपीस में मिल नहीं सकता है तो 650 वाट भी काफी एफिशेंट होता है मतलब कि काफी इनाफ होता है इन सारे कॉंपोनेंस को रंग करने के लिए तो यहां भी मैंने कॉसेर का 650 वाट पचेस किय है इस बिल्ट के लिए CPU केस की बात करता है यहां मैंने पर्टेस किया सर्कल का CC830 और इसका जो प्रैस है मतलब कि जो ऑनलान प्रैस में वह है 4400 से लेके 5000 रूपीस का बट यह मुझे मुझे मिला 2500 रूपीस का विट 5 फैंस मांटे जाने तो काफी अच्छा दील था और यह केस एक्चली में दिखने में काफी सही लगता है यह वाइट कलर में और इसका जो फैंस है वह ब्लू कलर का एलिगी के साथ आता है और इसका खास बात यह किसमें आप चार हाजिस लगा सकते हो जो कि काफी है अगर आपके बास एक्स्ट्रा कोई इंटरन हाजिस गया है तो उसको आप उपर माउंट कर सकते हो तो इसी बात के लिए मैंने अभी तक इसको चेंज नहीं किया है प्योंकि मेरे पास जो हाट डिस बहुत सा रहा है तो इसको लगाने का जगा नहीं होगा तो कैसे होगा बर इसका एक नेगटिव साइड भी है वो यह कि इसका जो पीछे प्रांस्परेंट नहीं है यह ब्लाइक विंडव है तो थोड़ा बहुत देख पाऊगे अगर लाइट तो हाट इसकी बात करते हैं यहां मैंने यूज कि है सीगेट का टूटीव स्काइवक हाट डिसक और यह भी मैंने ओलेक से पुचिस किया अराउंड 3,000 रुपीज का अराउंड 5,100 रुपीज और यह मुझे मिल गया 3,000 रुपीज का वह भी सिल पैक तो काफी अच्छा डिल था मैंने इसको पर्चेस कर लिया और बेसिकली एक टूटीव आजकल के लिए बहुत ही कॉमन हो चुका है क्योंकि गेम का साइस बहुत ही बढ़ चुका है तो आप आपका चैंपरेशर जो एक काफी मतलब सही रहता है 50-60 डिग्री इस तक रहता है तो काफी अच्छी वात है आपको अब बहुत का जरूर्ट नहीं और मुझे भी जरूर्वत नहीं था क्योंकि मैंने पैसे नहीं था तो यही था सारा का सारा का सारा काम्पोनेंस गाइस औ आपको पूरा का पूरा प्री बिल्ट पीसी मिल जाए और जैसे कि मैंने इसको असेंबल किया है तो मुझे थोड़ा बहुत ज्यादा पड़ेगा ज्यादा नहीं ठीक पड़िया बट एक बात यहां पे है कि आप यही वादा PC के साथ आप राइजन 3 मत लेना राइजन 5 ल सब्सक्राइब नहीं करना पड़ेगा और अगर आपको थोड़ा बहुत जादा बजेट हो तो आप राइजन 26 के साथ भी जा सकते हो तो फड़ावा से चलो आप PC विल देख लेते हैं टाइमलाप्स में बट उससे पहले अपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो क्याते हैं यहनों आप डाइब आपक शू आपक शू आपकॉन आपको थेज़ा थे लिभी जिए धेन के साथ अधने जा करने में लिए नहीं जा वि देख राइजसे बाइब कर दो ईंसर द्वाहरा बढकर यह नहीं है जादे जाए लिए तो कर दो यह नहीं है झाल आंसे नहाईक, वो बमाश्य कि अरीज को कि अधुने में आपपा करें अधू कि अधल यहाई सुवाई जिस आए पुंसे अधू स्थे से प्ताप आप से और लेगा हुआं एपैंडरी और लाइडरी और ले लेंग रुट्यों से और ले टामेति टिर्व एं़ एंदोब है रही टेञ्मासा है कि अावार राव है किसिभी कर रहां कि और दोॉघंग सब्सक्राइ थामुष झाएम। झाल को करेंग Architect ¬ I promise, now's not the right time Yeah, I don't wanna fight with you I would rather lie to you I would rather lie I would rather lie I don't wanna fight I would rather lie to you If I'm honest, I'll just make you cry Yeah, I don't wanna fight with you I would rather lie I would rather lie I would rather lie to you I don't wanna fight I would rather lie Call me all night long Try to give you hints and a heart to see Right on the line, oh Losing it on you, so I think I know If I'm honest, I'll just make you cry Yeah, I don't wanna fight with you I would rather lie to you I promise, now's not the right time Yeah, I don't wanna fight with you I would rather lie to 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 you I don't wanna fight with you I would rather lie to you I must, now's not the right time Call me, call me, and I guess in a way you do Holdin' my breath on revelin' emotions I need some space to think this through Call me all night long Try to give you hints and a heart to see Right on the line, oh Losing it on you's the last thing I need If I'm honest, I'll just make you cry And I don't wanna fight with you I would rather lie to you If I promise, now's not the right time And I don't wanna fight with you I would rather lie to you Look away so you won't see Cause the pain is in my eyes Feels like I could break at any moment And shatter your insides If you feel my life Call me all night long Try to give you hints and a heart to see Right on the line, oh Losing it on you's the last thing I need If I'm honest, I'll just make you cry And I don't wanna fight with you I would rather lie to you I promise, now's not the right time And I don't wanna fight with you I would rather lie to you I would rather lie I would rather lie I don't wanna fight I would rather lie to you If I'm honest, I'll just make you cry And I don't wanna fight with you I would rather lie to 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 you I don't wanna fight I would rather lie to you Call me all night long Try to give you hints and a heart to see Right on the line, oh Losing it on you's the last thing So finally, my PC is ready And it's very killer And it's very good So now, I'll just show you a few games Let's see how you're happy And all the games I'll try So now, let's play some games on it And let's see how much of the juice is Orange juice is here I don't know how much of the juice is I don't know how much of the juice is I'd rather lie to you I would rather lie to you I would rather lie to you I don't wanna fight with you I would rather lie to you Cut my mistake I will just make you cry And I don't wanna fight with you I would rather lie to you I know you feeling like you want me And I guess in the way you do Holdin' my breath, I'm revelin' emotions I need some space to think this through Call me all night long Try to give you hints and a heart to see Right on the line, no Losing it on you is the last thing And if I'm honest, I'll just make you cry And I don't wanna fight with you I would rather lie to you I promise, now's not the right time And I don't wanna fight with you So, as you can see, I've run a lot of games And almost all games are run 30 plus or 40 plus FPS Even in ultra preset So, Ryzen 3 is a full professional in this budget And if you put GTX 760, you don't have a bottleneck So, that was the potential of it guys And if you liked any video, please like and comment on how you feel And subscribe to this channel for quality content And I'll just give a thumbs up And if you want to see what's happening And I'll also check out the next video I'll see you in the next video And see you in the next video Bye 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 That's all I know Losing it all is the last thing I know